नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। घने कोहरे के साथ मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों में दोस्तों उतार चढ़ाव जारी और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल रहा है। पहाड़ों पर होने वाली बर्फबारी के चलते सीधा मैदानी इलाकों पर ठिठुरन बढ़ने के साथ भारी ठंड के प्रकोप के साथ मौसम में हलचल और परिवर्तन भी देखा जा रहा है। तो अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं ना तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के किस जिले, गाँव क्षेत्र में रहते हैं। तो दोस्तों मौसम विभाग की मान तो कोहरे के साथ सर्दी का प्रकोप देखने को मिल रहा है। मध्य प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों के मौसम में बदलाव के साथ ठंडक और परिवर्तन देखने को मिल रहा है। इसी के साथ दोस्तों बादलों के अवधि के साथ यहाँ पर जो ना भोपाल समेत कई क्षेत्रों में और भी ज्यादा हलचल और परिवर्तन होने को लेकर चेतावनी है। बताया जा रहा कि यहाँ पर देश में ठंड और कोहरे का प्रकोप लगातार जारी। देश के कई राज्यों में मौसम बदल रहा है। मध्य प्रदेश के भोपाल, ग्वालियर, भिंड, मुरैना, दतिया में घना कोहरा देखने को मिल रहा है। विजिबिलिटी भी काफी कम है। लगातार बदलाव और परिवर्तन के साथ और भी ज्यादा हलचल और बदलाव देखने को मिलेगा। खास करके दोस्तों वाहन चलाते वक्त जो है ना यहाँ पर कोहरे के कारण काफी हादसे हो रहे हैं, इसीलिए सावधान और सतर्क रहे और अपने और अपने परिवार का ध्यान जरूर रखें, क्योंकि बदलते मौसम के साथ काफी ज्यादा जगहों पर हलचल देखने को मिल रही है। पहाड़ों पर बर्फबारी का असर भी सीधा सीधा मैदानी इलाकों पर देखने को मिल रहा है और ठंड के साथ उतार चढ़ाव भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। कई क्षेत्रों के मौसम में बदलाव भी देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग की मान तो भोपाल समेत बैतूल में बारह पॉइंट पांच डिग्री, धार में चौदह पॉइंट आठ, गुना में तेरह पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस और नर्मदापुर में पंद्रह पॉइंट नौ, खंडवा में तेरह डिग्री सेल्सियस, खरगोन में तेरह पॉइंट दो, रायसेन में चौदह पॉइंट आठ, राजगढ़ में बारह पॉइंट चार, रतलाम में पंद्रह और छिंदवाड़ा में बारह पॉइंट दो, खजुराहो में चौदह पॉइंट दो, मंडला में दस पॉइंट चार, नरसिंहपुर में चौदह पॉइंट चार, नौगांव में बारह पॉइंट एक, रीवा में तेरह पॉइंट पाँच, सिवनी में चौदह पॉइंट चार, टीकमगढ़ में चौदह, उमरिया में ग्यारह पॉइंट दो और बालाघाट में तापमान ग्यारह पॉइंट तीन के करीब रहा। जबलपुर, उज्जैन में भी रात के समय सामान्य से कम है तापमान। ग्वालियर, उज्जैन में तापमान पंद्रह डिग्री से कम है। मौसम विभाग का कहना है कि कोहरे के साथ ग्वालियर, चंबल संभाग में सर्द हवाओं के साथ असर बढ़ेगा। अगले दो से तीन दिनों में रात के तापमान में काफी गिरावट होने की संभावना और महीने के आखिरी दिनों में कुछ जगहों पर बूंदाबांदी भी हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, नवंबर के आखिरी दिनों में मौसम में काफी बदलाव भी हो सकता है, क्योंकि दिसंबर की शुरुआत के साथ जो ठंड पड़ेगी ना वो दोस्तों बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगी। कई सालों के रिकॉर्ड टूट जाएंगे, इतनी ज्यादा ठंड पड़ते हुए नजर आएगी। भिंड, मुरैना, दतिया, निवाड़ी, सीहोर, टीकमगढ़ में घना कोहरा छाया रहा, जिससे विजिबिलिटी कम रही। अगले दो से तीन दिनों में यहाँ पर रात का तापमान में गिरावट होने की संभावना है। मौसम विभाग ने लोगों को मौसम में अचानक होने वाले बदलाव से खुद को बचाने की सलाह दी गई, क्योंकि दोस्तों ये अचानक के कारण जो है ना मौसम में बदलाव और ठंड के कारण, धुंध के कारण कई लोग बीमार पड़ रहे हैं। सरकार, सरकारी अस्पतालों में काफ़ी लोगों की जनसंख्या जो है बढ़ती जा रही है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है ना काफ़ी ज़्यादा जगहों पर क्लाइमेट चेंज की वजह से सीधा असर लोगों के शरीर पर पड़ रहा है। इसीलिए सावधान रहे, सतर्क रहे और बिना वजह ठंड में बाहर ना निकले और खास करके दोस्तों सर्दी जुकाम होने से बचे। इसी के साथ दोस्तों एक एक जिले की बात किया तो जबलपुर में सोलह सत्रह रात के समय दिन में तीस के आसपास तापमान है। मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन है। पूरे के पूरे दोस्तों यहाँ पर कटनी के मौसम में बदलाव देखा जा रहा है, उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन, मौसम मिला जुला भी रह सकता है। भोपाल में चौदह पंद्रह रात के समय दिन में सत्ताईस के आसपास तापमान है, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी है। सीधी में पंद्रह सोलह रात के समय दिन में अट्ठाईस के आसपास तापमान रहेगा, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी है और बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है। बड़वानी के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी, मौसम ठंडा सोना रहेगा, परिवर्तन देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे जो ना ग्वालियर के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी, तेरह चौदह रात के समय तो दिन के समय दो सौ छब्बीस के आसपास तापमान रहेगा, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी है।
यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे दोस्तों धार के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन भी देखा जा रहा है और मिला जुला मौसम रहेगा। उज्जैन में तेरह चौदह रात के समय तो दिन के समय दोस्तों अट्ठाईस के आसपास तापमान मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा। पूरे हरदा के मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी रहेगा। शिवपुरी में बारह तेरह रात के समय तो दिन में छब्बीस के आसपास तापमान मौसम में ठंडक भी देखने को मिल सकता है। मंदसौर में तेरह चौदह रात के समय तो दिन के समय सत्ताईस के आसपास तापमान रहेगा। बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। मौसम विभाग की मान तो पूरे रायसेन में तेरह चौदह रात के समय तो दिन के समय मौसम में हलचल उतार चढ़ाव जारी रहने को लेकर चेतावनी बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन है। यहाँ पर शाजापुर में तेरह चौदह रात के समय दिन में अट्ठाईस के आसपास तापमान रहेगा। विदिशा में रात के समय तेरह चौदह तो दिन के समय अट्ठाईस उनतीस के करीब तापमान बादल छाएंगे। श्योपुर में बादलों के अवधि के साथ मौसम साफ है तो मौसम विभाग की मान तो पूरे अशोकनगर के मौसम में बदलाव।